Microbes सूक्ष्म जीव। Microbes फ्रेंच भाषा से लिया गया शब्द है, जिसका अर्थ लघु अथवा सूक्ष्मदर्शी जीव से है। इनको हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी बोलते हैं। सभी microbes सामान्यतः यूनिसेलुलर होते हैं और आकार में बहुत ही छोटे होते हैं। यही कारण है कि इनके अध्ययन के लिए हमें स्पेशल मटेरियल और इक्विपमेंट की आवश्यकता पड़ती है, जैसे microbes है, केमिकल्स हैं आदि की आवश्यकता पड़ती है। Microbes या सूक्ष्म जीवों के अध्ययन की शाखा को सूक्ष्म जीवी विज्ञान या माइक्रोबायोलॉजी बोलते हैं, माइक्रोबायोलॉजी कहते हैं। माइक्रोबायोलॉजिस्ट ने सूक्ष्म जीवों को कुछ मुख्य समूह bacteria, algae, fungi, virus, protozoa आदि में विभाजित किया गया है। इन समूह के आधार पर सूक्ष्म जीव, सूक्ष्मजीवी विज्ञान या माइक्रोबायोलॉजी को निम्नलिखित उपशाखाओं में बांटा गया है, जैसे बैक्टीरियोलॉजी जीव विज्ञान की वह शाखा जो कि जीवाणुओं के अध्ययन से संबंधित होती है, virology study of virus, phycology जिसके अंदर सवालों का अध्ययन किया जाता है, एंड माइकोलॉजी जीव विज्ञान की वह शाखा जो कि यीस्ट और मोल्ड से संबंधित होती है, उसे माइकोलॉजी या कवक विज्ञान कहते हैं। सूक्ष्म जीवों की बात करें तो हम देखेंगे कि विश्व के सभी भागों में व्यापक रूप से ये फैले रहते हैं। भिन्न प्रकार के वातावरणों में तथा सभी प्रकार के वास परिस्थितियों में ये पाए जाते हैं। ये आर्कटिक क्षेत्र, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, घने जंगल, बर्फीले भाग, मरुस्थलीय क्षेत्र, गर्म व शीतल जल स्रोत में पाए जाते हैं। इसके अलावा तेल कूपों, वायु, जल, मृदा, मृत पदार्थ, भोज्य पदार्थ, पदार्थों, जंतुओं एवं वनस्पतियों की देह के भीतर व बाहर भी पाए जाते हैं। अर्थात यूँ कहें कि सभी स्थानों पर रहने वाले ये क्या है, जीव हैं। वायुमंडलीय स्तरों एवं भूमि के विभिन्न स्तरों में भी ये पाए जाते हैं। एप्लीकेशन या अनुप्रयोग के आधार पर अगर सूक्ष्म जीव विज्ञान या माइक्रोबायोलॉजी की हम शाखाओं की बात करें तो इनको निम्नलिखित तरीके से हम अध्ययन कर सकते हैं। मेडिकल माइक्रोबायोलॉजी जिसे हम चिकित्सीय सूक्ष्म जैविकी बोलते हैं। फ़ूड एंड डेयरी माइक्रोबायोलॉजी, खाद्य एवं दुग्ध सूक्ष्म जैविकी। सॉइल एंड एग्रीकल्चर माइक्रोबायोलॉजी, मृदा एवं कृषि सूक्ष्म जैविकी। Water and wash water and waste water microbiology और इसके अलावा इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी, औद्योगिक सूक्ष्म जैविकी। हम अनुप्रयोग के आधार पर माइक्रोबायोलॉजी को भी इन क्षेत्रों में बांट सकते हैं।
हिस्ट्री ऑफ माइक्रोबायोलॉजी, सूक्ष्म जैविकी के अगर हम इतिहास की बात करें तो सूक्ष्म जीवों के जो जैव रासायनिक क्रियाओं का उपयोग मानव आदिकाल से ही करता आया है, लेकिन उन्हें इसके वास्तविक कारणों का ज्ञान नहीं था। जैसा कि हम देख सकते हैं, ईसा से 6000 वर्ष पूर्व बेबीलोनिया वे सुमेर सुमेरियाई निवासी है ये बियर बनाने में, वे ईसा से 2000 वर्ष पूर्व इजिप्टी वासी है ये डबल रोटी बनाने में इस प्रकार की क्रियाओं का उपयोग करते थे। आदिकाल में रोगों को देवी प्रकोप मानकर संतोष कर लिया जाता था। देवी देवताओं के प्रसन्न करने हेतु विभिन्न उपाय किए जाते थे। आदिकाल में लोगों की मान्यता थी कि सभी जीव अजैविक वस्तुओं से जन्म लेते हैं, इसे ही अजीवा अजीवात जन्म या स्वतः जननवाद के नाम से जाना गया। इस वाद इस जो थ्योरी थी, इस थ्योरी के जो समर्थक थे उनके अनुसार मेंढक, मक्खी, चूहे आदि उपजाऊ भूमि, अपघटित देह, वर्षा आदि में आदि से मैगट, मक्खी के लार्वा मांस से तथा मधुमक्खियां हैं ये मधु से उत्पन्न होती हैं। इस थ्योरी के कई समर्थक थे, जैसे अरिस्टोटल है, सैमसन है, वॉन हेल हेलमोंट आदि इसके प्रमुख समर्थक थे। एंटनी वॉन लीवेनहोक ने सूक्ष्मदर्शी तैयार करके वर्षा व जल वर्षा के जल तथा मनुष्य के दांतों के मध्य उपस्थित पदार्थों को खुरच कर इसमें कुछ सूक्ष्म कायों को देखा और इन्हें क्या कहा, एनिमलक्यूल कहा, एनिमलक्यूल नाम इनको दिया। इसके अलावा हम देखेंगे कि जो पास्चर लुइस पास्चर है, इसने शर्करा युक्त पदार्थों से अल्कोहल बनाने में यीस्ट की उपस्थिति का महत्व बताया और इन्होंने ही पाश्चुराइजेशन, जिसे हम पाश्चुरीकरण कहते हैं, की क्रिया की खोज की। सन 1860 से नौ सौ उन्नीस सौ दस तक का जो समय है वो गोल्डन एज ऑफ माइक्रोबायोलॉजी, सूक्ष्म जैविकी का सुनहरा काल कहलाता है। इस दौरान सूक्ष्म जैविकी से संबंधित बहुत सारी खोज की गई। जैसे हम देख सकते हैं कि पाश्चर ने चिकन कोलेरा नामक रोग के जीवाणु की खोज की, इम्यूनाइजेशन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। हैंसन ने लेप्रोसी के जीवाणु माइकोबैक्टीरियम लेप्रे की खोज की। इसी तरीके से हम देखेंगे कैब्स वे लोफलर ने डिप्थीरिया के रोगाणु कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थीरी को ऊतकों से पृथक किया। कीटासाटो ने 1880 में टेटनस के रोगाणु पास्चरेला पेस्टिस की खोज की। वॉन बेहरिंग ने टिटनस व डिप्थीरिया पर प्रतिरक्षीकरण हेतु प्रयोग किए एवं जंतुओं में इस तकनीकी को विकसित किया। मैथनिकॉफ ने 1888 में श्वेताणु की फैगोसाइटोसिस क्रिया द्वारा देह के ऊतकों की रोगाणु से रक्षा करने की क्रिया की खोज की।
पाश्चर ने अठारह में रेबीज रोग के टीके की खोज की। कोक ने तपेदिक के जीवाणु बेसिलस को पृथक करने में सफलता प्राप्त की और सन अठारह सौ बानवे में रूसी वैज्ञानिक इवानोव्स्की ने तंबाकू के पौधे पर कार्य करके विषाणु की खोज की और डच वैज्ञानिक बीजीरेनिक ने इवानोव्स्की के प्रयोग को पुनः दोहराया और इसने विषाणु नाम प्रदान किया। इस तरीके से हम देखेंगे कि जो सूक्ष्म जैविकी या माइक्रोबायोलॉजी है, इसका एक बहुत बड़ा इतिहास है। अब हम देख लेते हैं work of Antony van Leeuwenhoek. Leeuwenhoek के द्वारा किया गया कार्य कि एंटोनी वॉन लीवेनहॉक ने क्या कार्य किया। एंटोनी लीवेनहॉक है, ये हॉलैंड के निवासी थे, एक छोटे से कस्बे में कपड़े के व्यापारी थे। इन्हें अपने खाली समय में कांच के टुकड़ों को घिसकर लेंस बनाने और इन्हीं लेंसों के द्वारा सूक्ष्म वस्तुओं को देखने का काफ़ी शौक था। लीवेनहॉक ने स्वयं घिस कर के अनेकों लेंस बनाए और लगभग टू फिफ्टी सूक्ष्मदर्शी यंत्र इसने तैयार किए। इन सूक्ष्मदर्शियों के द्वारा इन्होंने जीवाणु का अध्ययन किया और अपने अनुसंधान कार्य किए। इन्होंने वर्षा के जल वे धातु के बीच उपस्थित पदार्थ को खुरच करके इनमें सूक्ष्म जीवों को देखा, जिन्हें एनिमल क्यूली कहा। इन्होंने रोग, इन्होंने रोम, पादप संरचनाओं, क्रिस्टलों, कीट के नेत्र आदि का अध्ययन अपने द्वारा निर्मित सूक्ष्मदर्शी के द्वारा किया। लीवेनहॉक ने अनेक प्रकार के हम देखेंगे कि वायरसों लीवन लीवेनहॉक ने जो जंतुक जो खोजे थे वो अनेक आकृति के थे, जैसे कुंडली या मुड़ी हुई लकड़ी व सलाखों की आकृति के आकृति थी। लीवेनहॉक ने अपने अनुसंधान कार्य the secrets of nature discovered by Anton Antonie van Leeuwenhoek के नाम से प्रकाशित किया। इन्होंने न केवल जंतुओं का अध्ययन ही किया, इसके अलावा इनका सचित्र वर्णन भी किया। जीवाणु के अतिरिक्त इन्होंने स्वतंत्र व परजीवी प्रोटोजोआ, तंतु की कवक व स्पर्म्स की भी खोज की थी। इनके कार्यों से अनेकों वैज्ञानिकों को सूक्ष्म जीव विज्ञान या माइक्रोबायोलॉजी के क्षेत्र में कार्य करने की क्या प्राप्त हुई, प्रेरणा प्राप्त हुई। सन सोलह सौ अठहत्तर में रॉबर्ट हुक ने दो लेंस युक्त सूक्ष्मदर्शी की खोज की वह लीवेनहॉक द्वारा की गई खोजों की पुष्टि की। लीवेनहॉक को सूक्ष्म जीव जगत माइक्रोबायोलॉजी का प्रमुख खोजकर्ता और फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी के नाम से भी जाना जाता है।